2004 के बाद नौकरी में आए इन कर्मचारियों को NPS के तहत ऐसे मिलेगी ग्रेच्युटी। एक महत्वपूर्ण जानकारी, इलाहाबाद विश्वविद्यालय और इसके संबंध कॉलेजों में 2004 के बाद नियुक्त शिक्षक और कर्मचारियों को नई पेंशन स्कीम यानी कि NPS के तहत ग्रेच्युटी मिलेगी। यह निर्णय शनिवार को नॉर्थ हॉल में कुलपति प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव की अध्यक्षता में हुई कार्य परिषद की बैठक में लिया गया। पीआरओ प्रोफेसर जया कुमार ने बताया कि इसके तहत विश्वविद्यालय एवं कॉलेज 1000 से ज़्यादा शिक्षक एवं कर्मचारी लाभान्वित होंगे। यह निर्णय यूजीसी के अनुसरण में लिया गया। इससे पहले नई पेंशन स्कीम में आने वाले कर्मचारियों को ग्रेच्युटी मिलने का प्रावधान नहीं था, लेकिन इस फैसले के बाद अब NPS में कवर्ड कर्मचारियों को भी ग्रेच्युटी मिलना शुरू हो जाएगा। बैठक में सीबीसीएस स्टैटिस्टिक्स मनोविज्ञान के 25 शिक्षकों को दो वर्ष तथा गैर शिक्षक वर्ग के दो सौ उनहत्तर कर्मचारियों की एक वर्ष की सेवा परिवीक्षा अवधि पूरी होने पर सेवा स्थायीकरण की सहमति भी दी गई। लेकिन सबसे बड़ा फैसला ये लिया गया कि अब NPS के तहत सेवा नियुक्त होने वाले कर्मचारियों को भी ग्रेच्युटी का फायदा दिया जाएगा और यह फैसला यूजीसी के द्वारा लिए गए फैसले के परिप्रेक्ष्य में लिया गया है। तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी NPS में कवर्ड कर्मचारियों के लिए कि उनको भी अब NPS के तहत ही ग्रेच्युटी का फायदा भी दिया जाएगा।